Hello friends, welcome to Star Education. स्वागत है दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से Star Education के हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आज अपन बात करने वाले हैं RRB NTPC AND GROUP D के gk/GS की जो अपन ने सेशन शुरू किया है, आज है उसकी पांचवी क्लास और इस सेशन में हम बात करने वाले हैं जनरल science की। जैसा कि कल भी अपन ने जनरल science की बात की, उसमें अपन ने ध्वनि को पढ़ा, सल्फर के बारे में पढ़ा और अदर गैसों के बारे में, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, उन सब के बारे में कल अपन ने काफ़ी सारे जो पॉइंट्स हैं उन पे अपन ने डिस्कशन किया था। आज भी अपने के पास एक बहुत महत्वपूर्ण सेशन है जो कि है विटामिन्स के बारे में है। यहाँ पे पूरा डिस्कशन करने वाले विटामिन से जितने भी प्रश्न बन सकते हैं वो थ्योरी के रूप में आपको आज मैं करवाने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना है, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करें। देखते हैं क्या बोलता है विटामिन्स का आज का हमारा सेशन। विटामिन्स, विटामिन क्या होता है? सबसे पहले एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक होता है विटामिन, जिसमें कोई कैलोरी या ऊर्जा प्राप्त नहीं होता। पहला प्रश्न है जो कि बनता है, विटामिन से प्राप्त होने वाली कैलोरी या ऊर्जा होती है। तो विटामिन से प्राप्त होने वाली कैलोरी या ऊर्जा होती है। ए ऑप्शन दे देगा 220 कैलोरी है, या फिर बी दे देगा, कुछ भी दे दो समतन आपको, और फिर इनमें से कोई नहीं भी डी ऑप्शन आपको मिल जाए। तो इनमें से कोई नहीं, यानी इससे कोई ऊर्जा प्राप्त नहीं होते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये है कि ये शरीर के अंदर जितने भी रोग होते हैं उससे रोग प्रतिरोधक क्षमता यही प्रदान करता है, हमें विटामिन प्रदान करते हैं। विटामिन की बात करें कितने तरह के विटामिन होते हैं, A B C D E K आदि विटामिन होते हैं और इनको दो प्रकार में बांटा गए हैं। कौन कौन से विटामिन बांटे गए? एक तो होते हैं वसा में घुलनशील और दूसरे होते हैं जल में घुलनशील। अब देखते हैं कौन कौन से हैं जो कि वसा में घुलनशील हैं और कौन कौन से हैं जो कि विटामिन अपने जल में घुलनशील हैं। तो सबसे पहले देखते हैं वसा में घुलनशील कौन कौन सी हैं। तो वसा में घुलनशील आपको बताना है कि ये आपको ट्रिक याद रखनी है, कीड़ा यानी कि के ई डी ई वसा में घुस गया, तो यानी कि ये जो विटामिन है ये हो गए वसा में घुलनशील। बी ओ सी दो विटामिन है ओनली फॉर, वो जल में घुलनशील है। या फिर ऐसे ध्यान रखना है, बस गई पानी में, बी सी, बी सी क्या हो जाएगा, पानी में है, बाकी सब जितने भी विटामिन हो जाएंगे वो सब वसा में घुलनशील हो जाएंगे। तो बी और सी जल में घुलनशील हो गए और के ई डी ए ये हो गया वसा में घुलनशील। तो इस तरह आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट पढ़ते हैं अपन कंकाल तंत्र के बारे में। कंकाल तंत्र यानी कि स्केलेटन सिस्टम के बारे में। तो कंकाल तंत्र के अध्ययन को क्या कहा जाता है सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, या फिर आपसे पूछा जा सकता है हड्डियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो ऑस्टियोलॉजी है जो कि कहा जाता है।
ऑस्टियोलॉजी। ये प्रश्न आपसे एग्जाम में काफी बार पूछा जाता है। नेक्स्ट है, कंकाल तंत्र हमारे मानव शरीर के भीतरी अंगों जैसे हृदय, स्पाइनल कॉर्ड और लीवर की रक्षा करता है। जैसे कि हमारे शरीर में मांसपेशी है, मांस है, उन सब की जो सुरक्षा है वो कौन करेगा? तो वो करेगा बाहरी ढांचा, अपना कंकाल तंत्र है, स्केलेटन सिस्टम है, वही हमारी रक्षा करते हैं। मानव शरीर का ढांचा हड्डियां यानी कि बोन्स का बना होता है। हड्डियों को क्या कहा जाता है? बोन्स है जो कि कहा जाता है, और इसके अध्ययन को ऑस्टियोलॉजी कहा जाता है। हड्डियों के ऊपर मांसपेशियां मसल्स होती हैं, इसी के कारण हम हड्डियों को हिला डुला सकते हैं। किसकी वजह से? मसल्स की वजह से। हमारे शरीर में कुल हड्डियों की बात करें या कितनी है तो वो हो जाएगी 206 हैं, जो कि हमारे शरीर में हड्डियां हैं। एक वयस्क मानव शरीर में 206 हड्डियां होती हैं। और मांसपेशियों की बात करें तो वो होती हैं 656 हैं, जो कि होती हैं। नेक्स्ट देखते हैं, हड्डियों को मांसपेशियों से कनेक्ट करने वाला टिश्यू यानी ऊतक क्या कहलाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण, एग्जाम में काफ़ी बार रेलवे के ये पूछे गए हैं। हड्डियों को मांसपेशियों से कनेक्ट करने वाला जो होता है वो कहलाता है टेंडन। क्या कहलाता है? टेंडन कहलाता है। हड्डियों से या हड्डियों से कनेक्ट करने वाला ऊतक की बात करें तो वो होता है लिगामेंट है, जो कि होता है। अब आपको इसको याद करने में सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, तो आपको इस तरह से ध्यान रखना है। हड्डियों से हड्डियों में दोनों में डैश शब्द आ रहे हैं, हड्डी हड्डी दोनों में डै, दो दो डे आ रहे हैं, तो इसका जो आंसर होगा उसमें कहीं पर डे नहीं आएगा। जहाँ पर हड्डियाँ और मांसपेशियाँ दोनों को कनेक्ट कर रहे हैं वहाँ पे डे शब्द एक बार आ रहे हैं तो इसमें एक बार वाले में टेंडन आ जाएगा। जहाँ पे दो बार आ रहा है वहाँ पे नहीं आएगा। इसी तरह याद रहेगा। सबको याद है कि एक टेंडन है एक लिगामेंट है, लेकिन है कौन से का, यही यहाँ पे कंफ्यूजन करता है। तो इस तरह आपको किसी भी तरह आपको ट्रिक बना के ये याद रखना है। नेक्स्ट बात करें मैमल्स, तो मैमल्स कौन कौन से होते हैं? बकरी, बंदर, शेर, हाथी, मनुष्य, एम्फीबिया, यानी कि जो स्तनधारी हैं वो सब मैमल्स ये यहाँ पे दिए गए हैं। एंडोस्केलेटन सिस्टम की बात करें तो यह दो भागों से मिलकर बना होता है, एक होता है अस्थि और एक होता है उपास्थि, जिसे कार्टिलेज है जो कि कहा जाता है। बोन्स एक प्रकार का कौन सा ऊतक है? एक संयोजी ऊतक है। कौन सा है? संयोजी ऊतक है। शरीर को यहाँ पे प्रोटेक्शन और मूवमेंट प्रदान करना, सुरक्षा और गति प्रदान करने का कार्य किसका है? हड्डियों का है। आरबीसी और डब्ल्यूसी के फॉर्मेशन में फॉर्मेशन करने का काम कौन करता है? तो ये भी हड्डियां करते हैं। आरबीसी रेड ब्लड कॉर्पसल्स और व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स है जो कि डब्ल्यूबीसी होता है। बोन्स अपने अंदर मिनरल्स को स्टोर कर सकती है, यानी कि खनिज लवणों को स्टोर कर सकती हैं। कौन? हड्डियां। नेक्स्ट है, इसमें उपस्थित सेल ओस्टियोसाइट कहलाती हैं, जिसे बोन सेल्स भी, मैच्योर बोन सेल्स भी कहा जाता है। किसमें उपस्थित? हड्डियों में उपस्थित ऑस्टियोसाइट हैं जो कि कहलाती हैं। नेक्स्ट देखते हैं कार्टिलेज एक प्रकार का संयोजी ऊतक होता है। कार्टिलेज क्या है? जो कि अपन ने पढ़ा था, उपास्थि हैं जो कि कार्टिलेज कहलाती हैं और बोन्स हैं जो कि हड्डियां कहलाती हैं। कार्टिलेज की यहाँ पे बात करें उपास्थियों के बारे में तो हड्डियों की तरह कठोर नहीं होती हैं, लेकिन थोड़ा सॉफ्ट होते हैं, इसे आसानी से तोड़ा जा सकता है। कार्टिलेज में उपस्थित जीवित सेल्स को कॉन्ड्रिक्स कॉन्ड्रियोसाइट है जो कि कहा जाता है। कॉन्ड्रियोसाइट है कहा जाता है, कार्टिलेज में उपस्थित जीवित सेल को कहा जाता है। अब बात करते हैं मैट्रिक्स के बारे में, तो इसके बीच में बीच बीच में खाली जगह हैं जो कि होती हैं, जिसमें छोटी छोटी थैलियाँ पाई जाती हैं और जिन्हें कहा जाता है लेकुनी, और ये जीवित सेल इन्हीं में पाई जाती है। कौन सी जीवित सेल? यहाँ पे कार्टिलेज की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट है कार्टिलेज हड्डियों के जॉइंट्स पर पाए जाते हैं, जैसे एल्बो, कोहनी, नीक्स हैं, इन पर पाई जाती हैं। नेक्स्ट है मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो स्टेपस है जो कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है और यह है मानव शरीर के कान में पाई जाती हैं। कान में तीन तरह की हड्डियां हैं जो कि पाई जाती हैं। एम आई एस आपको ध्यान रखना है, तो इसमें सबसे छोटी होती है एस यानी स्टेपस हैं जो कि होती हैं। नेक्स्ट बात करते हैं फॉर्मन मैग्नम यानी कि महारंध्र। तो यह महारंध्र क्या होता है? मनुष्य की खोपड़ी के नीचे नीचे की ओर एक छिद्र होता है जिसे स्पाइनल कॉर्ड पास होती है, जिसमें उसे ही महारंध्र है जो कि कहा जाता है। मानव मस्तिष्क के औसत वजन की बात करें तो कितना होता है? 1.36 किलोग्राम होता है, जिसे 1400 सीसी का कहा जाता है, लेकिन 1400 ग्राम का किसी का भी वजन है जो कि नहीं होता है, एवरेजली 1.36 के आसपास ही होता है, 1400 किसी का नहीं होता है। ऑडोंटोलॉजी है, इसमें दांतों का अध्ययन किया जाता है, दांतों की बीमारियों और संरचना के अध्ययन को ऑडोंटोलॉजी है जो कि कहा जाता है। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स ये था आज का अपना महत्वपूर्ण सेशन। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, जय हिंद।